नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी बच्चों का MD Classes के यूट्यूब चैनल पे। सबसे पहले तो आप सभी में सुन सभी बच्चों को ढेरों बधाइयां जिन्होंने SSC GD का रिटन एग्जाम को पूरी तरीके से क्लियर कर लिया है और अब बारी है उनके फिजिकल की। फिजिकल की परीक्षा आपकी 15 अप्रैल से होने वाली है। वैसे तो देखा जाए तो सिलेक्शन का पूरा श्रेय आप सभी को जाता है, लेकिन फिर भी आपकी अगर सही दिशा में अगर आप किसी भी चीज़ की तैयारी करते तो वो रास्ता जो होता है वो और भी ज़्यादा आसान हो जाता है। MD Classes की टीम ने पूरी तरीके से किस किस प्रकार आपकी सहायता करी, हमारे फैकल्टीज ने, चाहे विनय सर हो, विशाल सर हो, प्रिया मैम है या बाकी सभी फैकल्टीज ने आपके लिए किस प्रकार सहायता करी। अगर आपका भी सिलेक्शन हुआ तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ये चीज़ जरूर बताइएगा और दिए गए गूगल फॉर्म को जरूर भरिएगा। चलिए अब बात करते हैं दो चार बहुत ही महत्वपूर्ण चीजों के बारे में जिसके लिए बच्चे लगातार भी कमेंट कर रहे हैं और लगातार कई सारी चीजें भी बोल रहे हैं और कई सारी चीजें आपके पास चल रही हैं, उसको थोड़ा सा समझते हैं। सबसे पहले हमारे पास आपने देखा होगा कि कल SSC GD की cut off आई थी और फाइनल मैं यहाँ पर नहीं था, लेकिन फिर भी हमने cut off को लाइव करा और ये कहा कि भाई ये जरूर देखा जाए कि ऐसे कितने बच्चे हैं cut off वो कैसे देख पा रहे, क्योंकि सबसे बड़ी मुसीबत ये आती है कि cut off में हमें नंबर अपना नहीं पता कि हमारे पास कितने नंबर हैं। वो नंबर रिलीज करेगा एसएससी बाद में, लेकिन हमारे रोल नंबर और बाकी सभी चीजें हम चेक कर सकते हैं कि हमारा फाइनल सिलेक्शन हुआ कि नहीं हुआ। फिर हम ये सोचते यार मेरा 110 नंबर आ रहा था, मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ, मेरे बगल वाले का 105 नंबर आ रहा है, इसका सिलेक्शन हो गया, जबकि दोनों का सिर्फ शिफ्ट अलग था लेकिन दोनों के राज्यों सेम थे। तो ये ऐसे कई सारे इशूज आते हैं, तो बच्चा बड़ा परेशान सा रहता है कि भाई cut off अब नहीं हो पा रहा हमसे क्लियर, या कहीं कुछ इशूज आ गया, कहीं ऐसा ना हो एसएससी ने हमारे रोल नंबर रजिस्ट्रेशन नंबर को संदिग्ध हालत में रख लिया, ऐसे बहुत सारी चीजें होती है। इसलिए वीडियो आप सभी के सामने लाइव हुआ था, लेकिन अब मैं आपके सामने आ चुका हूं और भी जो बातें हैं आपके मन में वो सारी बातें हम यहाँ पे करेंगे और दो चार जो महत्वपूर्ण चीजें उसको जरा सुनिएगा, बड़ी महत्वपूर्ण बातें हैं। सबसे पहले बात करेंगे cut off इतनी हाई क्यों। देखिए आपको पता है कि इस बार की SSC GD की फिजिकल की cut off जबकि आठ गुना बच्चों को बुलाया गया, पचास हजार वैकेंसीज के लिए, यानी कि पचास हजार एक सौ सतासी वैकेंसीज के लिए। पेपर का लेवल कैसा रहा था, क्या क्या चीजें थी, उसके बावजूद की cut off इतनी हाई गई हुई है। ये अपने आप में अनएक्सपेक्टेड चीज थी, लेकिन क्या ये cut off हाई जाना किस किस वजहों से हाई जा सकता है और ये सही है या गलत है, इसके बारे में थोड़ी बात करेंगे। देखिए एसएससी अब वैसे नॉर्मल तो है नहीं कि भाई कोई भी एजेंसी है जो अभी पहली बार परीक्षा करा रही तो वो गलत दे सकती है। उसने बहुत परीक्षा करा ली है, सालों से परीक्षा कराते चली आ रही है और सीजीएल सीएचएसएल जैसे बड़ी बड़ी परीक्षाएं एसएससी कराती है, तो ऐसा तो हम बिल्कुल नहीं कह सकते एसएससी ने cut off गलत दिया है। हाँ, लेकिन cut off हाई जाने का जो मुझे ऐसा लगता है बच्चों कि सबसे बड़ा जो कारण है ना, वो आपके पास normalization ही होगा। और ये बात आप भी रिलेट कर पाएंगे, कमेंट बॉक्स में ये चीज जरूर बताइएगा कि आप इस चीज को देखेंगे कि भाई आपके साथ वाले का सेम राज्य था लेकिन शिफ्ट अलग थे और उसके 105 नंबर 106 नंबर है, और ऐसे बहुतों बच्चों से मेरी बात हो चुकी है, लेकिन मेरे नंबर 110 112 लेकिन फिर भी 124 वाली cut off मैं नहीं क्लियर कर पाया, उसके कितने ज्यादा नंबर बढ़ गए होंगे कि उसने 124 वाली cut off को क्लियर कर दिया, उसका रोल नंबर आपको लिस्ट में दिख गया। तो मेरे हिसाब से जो सबसे बड़ा फर्क डालेगा ना वो इस बार normalization डाला, और ये चीज हमें कंप्लीट आइडिया लग पाएगी जब एसएससी ने कहा कि वो 27 तारीख को आपके मार्क्स यहां पर दे देंगे, तो हमें इस चीज का ज्यादा अच्छा आइडिया लग पाएगा।
दूसरी चीज जो कहना है बच्चों का कि सर लेवल लो था, लेवल ये था या फिर अटेंडेंस थोड़ी ज्यादा थी इस बार, मुझे ऐसा इससे नहीं ज्यादा लगता कि पेपर का लेवल बहुत ज्यादा लो तो नहीं था कि एकदम ही हाई कट ऑफ जानी चाहिए थी, और ना ही अटेंडेंस का इतना ज्यादा कोई फर्क पड़ने वाला था, क्योंकि नॉर्मल आपके पास अटेंडेंस देखने को मिली थी, तो कोई बहुत लो या बहुत हाई काम यहाँ पे रीजन्स नहीं कह सकते कि हाँ ज्यादा था। हमने जो cut off आप सभी के लिए यहाँ पर डिसाइड करी थी और आपको अच्छा भी मुझे लग रहा था, क्योंकि हम लोगों ने जो cut off बनाई थी पूरे यूट्यूब पर सेकंड हाईएस्ट व्यूज वाली cut off थी, मतलब जिसके व्यूज सबसे ज्यादा बच्चों ने देखे थे, सेकंड नंबर पे थे। तो जब इतना बच्चा विश्वास करता और अचानक से जब रिजल्ट आता और ये पता चलता यार cut off सर के नंबर जो सर ने बताए थे क्वेश्चन, उससे चार पांच क्वेश्चन आगे चली गई, मतलब कि आठ दस नंबर से ज्यादा हाई कट ऑफ जाने को देखने को मिली है। तो मुझे भी थोड़ा दुख हुआ और मैंने कहा ये चीज बिल्कुल बहुत मतलब दिक्कत हो। कल तो मैं जब रात में आया मैंने वीडियो पूरी देखी, भाई कट ऑफ क्या जा रही है, पूरे लिस्ट को मैंने चेक किया, अपनी वीडियो मैंने पूरी देखी कि मैंने कैसे डिसाइड किया था, क्या क्या चीजें थी, और जो दो चार बातें वो आपके सामने मैं यहाँ पे रखता हूँ और आप उस चीज को समझिएगा। हाँ मुझे दुख है और मुझे इस बात का सीख भी है कि हाँ ये कट ऑफ हाई गई है तो क्यों गई है और क्या क्या रीजन हो सकते हैं। जैसे हमने तीन तरीकों से जोन में डिवाइड किया था कट ऑफ को इस बार, जिसमें हरियाणा, राजस्थान, ये जोन तो बिल्कुल सही हम लोगों ने डिवाइड किया था और इसी के हिसाब से अलग अलग चीजें आपको कट ऑफ भी देखने को मिली है। लेकिन कुछ ऐसे राज्य जैसे कि यूपी, बिहार, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश ऐसे थे जो हमारे एक्सपेक्टेशन से काफी हाई जिनकी कट ऑफ चली गई है, और कुछ ऐसे भी थे जिनकी एक्सपेक्टेशन से कम कट ऑफ हो गई जबकि हमने उनको रेड जोन में रखा हुआ था, और कुछ ऐसे थे जिनकी सेम गई है। तो सेम वाले तो आपको ये येलो और ग्रीन वाले मिल जाएंगे, लेकिन ज्यादा जो हमें फेरबदल देखने को मिला वो रेड वाले में ही देखने को मिला। ये हमारे कट ऑफ की वीडियो थी जो आप लोगों ने देखी होगी, बहुतों बच्चों ने देखी थी। अब एज एग्जांपल अगर मैं कोई भी एक राज्य ले लेता हूं, जैसे एज एग्जांपल हम झारखंड ले लेते हैं, कट ऑफ इसकी अच्छी होती है और झारखंड की कट ऑफ को हमने झारखंड को रेड जोन में रखा हुआ था, और यहाँ की जो हाईएस्ट कट ऑफ जनरल की जाती है, यानी जनरल कैटेगरी वाली जो जनरल एरिया है, बॉर्डर और नक्सली हमने हटा दिया, जो जनरल एरिया वहां के कट ऑफ सबसे ज्यादा होती है और बच्चा भी वहीं पे ज्यादा होता है। अगर मैं general area cut off general वर्ग के देखूं यानी यूआर का देखूं तो 105 नंबर गई हुई झारखंड की, और हमने झारखंड को यहां पर रखा हुआ था रेड वाले जोन में, और ये झारखंड आप देख भी सकते हो, इनकी कट ऑफ को हमने मैक्सिमम बताया था जनरल में 55 क्वेश्चंस यानी 110 नंबर बताया था, लेकिन उससे कम गई 105 गई। तो कुछ ऐसे राज्य जिनकी कट ऑफ कम गई, ज्यादा जाने वाले में अगर मैंने मैक्सिमम आपको पचपन बताया, मतलब 110 क्वेश्चन मैंने 110 नंबर बताए थे, लेकिन वो ज्यादा इसलिए चलेगा। और मैंने ये सोच के भी बताया था कि भाई क्वेश्चन लिखने का जो सबसे बड़ा कारण था वो यही था कि हम NORMALIZATION कितना होगा या नहीं होगा। मैंने उस दिन भी ये वीडियो बनाई थी और आपको ये बात बताई थी। कुछ बच्चों ने कहा था सर आप इस वाले चैनल का विरोध कर रहे हैं, लेकिन मैंने ये बात आपको बताई थी कि कोई भी अध्यापक ये बात नहीं बता सकता। आप उस वीडियो को अभी भी जाके देख सकते हैं कि हर स्टेट में या फिर हर शिफ्ट में कितने क्वेश्चंस कम या ज्यादा होंगे, भले हमारे पास 10 लाख बच्चों का ही डाटा क्यों ना हो जाए, क्योंकि परीक्षा देने तो 35 लाख से ज्यादा बच्चे गया हुआ। हम ये डिसाइड बिल्कुल नहीं कर सकते कि शिफ्ट वाइज कितने NORMALIZATION स्कोर घटेंगे या बढ़ेंगे, बिल्कुल डिसाइड नहीं कर सकते। और इसलिए मैंने उस दिन आपको कहा भी था कि NORMALIZATION कितना होगा ये मैक्सिमम 5 से 7 हम सोच सकते हैं, लेकिन ये डिसाइड नहीं कर सकते इस शिफ्ट का 20 बढ़ जाएगा, इसका 5 बढ़ेगा। शिफ्ट वाइज हम कभी भी डिसाइड ही नहीं कर सकते, और वही हुआ भी।
पचपन दुना यानी हमने 110 सोचा था, लेकिन ये NORMALIZATION के बाद ये आपको पास पहले ही बता रखा था कि बच्चा NORMALIZATION वाला नहीं है और ये फिजिकल के आपके पास cut off है, तो 110 के मान लीजिए 120 122 तक का जाने के चांसेस हो सकते थे, लेकिन फिर भी कुछ ज्यादा ही जब बदलाव देखने को मिलता है और जब बच्चों को ये दुख होता कि सर ने जो बताया तो वो नहीं गई, तो मुझे भी हर्ट फील हुआ और ये वीडियो लाना बहुत जरूरी भी था। तो NORMALIZATION का यहाँ पे आपको सबसे ज्यादा फर्क जो वो देखने को मिला है। दूसरी चीज आपके पास जो बच्चा ये पूछ रहा है कि सर फाइनल आंसर की कब आएगी और मार्क्स कब तक आ रहे होंगे, तो फाइनल आंसर की के लिए उसने बता दिया कि हमने ऑलरेडी सबसे बच्चों से फॉर्म भरा लिया था कि कोई क्वेश्चन गलत हो तो बता दो, नहीं गलत है तो भी बता दो, लेकिन हम 17 अप्रैल से लेके 8 मई तक का उन्हें फिर भी एक फाइनल आंसर की अपलोड करने को मौका देंगे कि भाई डाउनलोड करने का मौका देंगे कि आप डाउनलोड कर लो और देख लो कि क्या है माजरा। और प्लस जो आंसर की रिलीज, जो हम, अ, मार्क्स रिलीज कर रहे होंगे वो 27 अप्रैल को रिलीज करेंगे एसएससी की वेबसाइटों पे, आप वहां से भी जाके अपने मार्क्स देख लीजिएगा, तो आप खुद उस दिन देख पा रहे होंगे कि आपके NORMALIZATION की वजह से आपके मार्क्स ज्यादा हो गए हैं और सभी बच्चों के लगभग लगभग ज्यादा हुए और NORMALIZATION की वजह से ही cut off आपको हाई देखने को मिली है। लेकिन कुछ ऐसे जो है जिनके एक्सपेक्टेशन से cut off कम गई हुई और उनके लिए खुशखबरी भी है कि वो बच्चों ने क्वालिफाई कर लिया है। इसके बाद हम अगली चीजों पे बात करेंगे कि फिजिकल डेट क्या 15 अप्रैल ही होगी, तो ये बात बिल्कुल तय है कि एसएससी और सीआरपीएफ दोनों ने ही अपनी अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर डाल दिया कि हम 15 अप्रैल से ही फिजिकल कराएंगे और इसमें कोई बदलाव देखने को नहीं मिलने वाला। तो सारी चीजों से दूर होके कहीं कुछ जाने की आवश्यकता नहीं, सिर्फ अपने अपने आसपास फील्ड में जाइए जहां पे आपको बहुत से बच्चे मिल जाएंगे आपके लिए फिजिकल करते हुए। यूट्यूब पे हजारों वीडियोज पड़ी हैं जो बच्चा फिजिकल करते हैं या जो ट्रेनर कराते हैं, वहां से सीखे और फिजिकल में लग जाइए। ये मौका आपको मिला है, 50,000 वैकेंसीज है, हो सकता है कि वैकेंसीज वैकेंट हो जाए ना वैकेंट हो, लेकिन दूसरी cut off नहीं आने वाली। दूसरी जो cut off आएगी वो फाइनल वाली आएगी, इसके लिए दूसरी cut off नहीं आएगी कि भाई इतना ही बच्चा हो पाया चलो इसको फिर से फिजिकल के लिए करा दे, ये पॉसिबल नहीं और ना ही आज तक कभी हुआ ऐसा। तो दूसरी जो cut off आएगी वो फाइनल वाली आएगी। अब वैसे ही इतनी हाई चली गई कि वो सिर्फ 2-4 क्वेश्चन और भी आगे बढ़ा लेना तो चांसेस वहां पे ज्यादा बढ़ जाएंगे, लेकिन अब फिजिकल में पूरी जान लगा दो और इसी में पूरी तरीके से लग जाओ। और उन सभी भाइयों बहनों को फिर से बहुत बहुत बधाई, क्योंकि आपका ये फाइनल सिलेक्शन है नहीं, इसलिए हम आपसे नहीं कह रहे कि आप आ जाओ मैं आपको इनाम दूंगा, ये दूंगा, वो दूंगा, कुछ नहीं। ये फाइनल सिलेक्शन नहीं है, ये सिर्फ आपका भी सीबीटी क्वालिफाई हुआ, रिटन क्वालिफाई हुआ, अभी तो एक और लड़ाई आपके पास बची और जहां पे क्वालिफिकेशन डिस्क्वालिफिकेशन होने के चांसेस थोड़े ज्यादा है। तो आप पूरी मेहनत करिए, दौड़िए अच्छे से, खाइए पीजिए अच्छे से, शरीर पे थोड़ा ध्यान दीजिए, सब कुछ आपके पास है, हाइट है वो है, तो पूरी जान लगा के पढ़ाई करिए। और मुझे थोड़ा इसलिए भी कभी कभार बुरा लगता है जीडी या बाकी सभी वैकेंसीज के लिए, क्योंकि ये वैकेंसीज इसमें जो गांव वाला बच्चा होता है या जो बच्चा जो फिजिकली ज्यादा एक्टिव होता है वो ज्यादा फॉर्म को भरता है, लेकिन एक पढ़ाकू बच्चा जो सीजल के लिए बना है या वो पढ़ाकू बच्चा जो और भी कई सारे पढ़ने वाली वैकेंसीज में उसको फॉर्म भरना चाहते हैं, वो इसको भी फॉर्म को भर के cut off को हाई कर देता है। तो और ये बड़ा मुसीबत वाली बात भी हो जाती है उन बच्चों के लिए जो सिर्फ फिजिकली एक्टिवेट होकर चाहते हैं कि भाई मैं इस तरह की नौकरी ले लूं, तो ये थोड़ा उन बच्चों को भी ध्यान देना चाहिए। लेकिन फिर भी जब नौकरियों की हमारे पास इतनी ज्यादा कमी है तो हम ये बात डिसाइड नहीं कर सकते कि इसको कौन सा भरना चाहिए और कौन सा नहीं भरना चाहिए।
तो ये SSC gd की रही थी, सबको बधाइयां। कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और आपको कमेंट में गूगल फॉर्म दिया गया, फॉर्म भर दीजिएगा ताकि हमें आपका डाटा पूरी तरीके से मिले और हम आपके लिए आगे के जो प्लान है वो कर पाए, आपके रिजल्ट को पब्लिश कर पाए और आपको भी ये बता पाए कि आपका फाइनल सिलेक्शन हो तो जो भी गिफ्ट प्लान करेंगे आफ्टर सिलेक्शन उसके लिए आपको कॉल जरूर जा पाए। ठीक है, thank you so much to all of you. नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।